तो आज क्लास आप लोग का ड्रेपिंग के लिए हैं अगर आपने वो नहीं देखें तो आप उसको पहले देख लीजिए क्योंकि मैं उससे थ्वासा आगे बढ़ने वाली हूं इस क्लास में जैसे पिछले क्लास में मैंने हाफ में ड्रेप करके बताया था आपको और देन उ कि यहां पर होगा आपके यह यहां पर होगा आपके लोवेस्ट पर यहीं समृब्ला करते हैं नहीं करता हैं लोट में ट्रेंद्रेशा करें एक यहीं डार्ट इंदिसक्ट जाना है और साथ साथ हम उसको यही पर स्टिच करेंगे टार्ट को मैं मसीन पने स्टिच करने वाली हूं सब कुछ आज हाथ से होगा तो यह कुछ नया है और मैंने आल्रेडी बोल रखा है कि जो भी मैं ड्रेप करूंगी हर क्लास में आपको खुछ नया सिखाऊंगी तो इस तरह से ड्रेप के सांथ आप चीजे नए नए सीखते जाओगे एक्स्ट्रा से मुझे बताना नहीं पड़े गा और एक्स्ट्रा से आप लोगको उसको cut करके बना सकते हो, direct drape करके बना सकते हो, जैसे lining drape कर दिया, उसके उपर main fabric drape किया, तो वो सब कुछ draping में ही आता है, वो सब कुछ draping में होता है, तो draping का कोई एक way नहीं है, अलग-अलग है, various तरीका है, तो मैं हमेजा जब भी draping का class लोगी, तो आपको हर एक तरीके से बनाना सिखाऊंगी, हार एक तरीके से drape कैसे करते हूं, वो बताऊंगी, तो हर एक class बहुत important है, देखना आप लोग के लिए, बीना skip की अगर आपको सीखना अच्छे से तो, आज के class थोड़ा से लंबा हो सकता है, क्योंकि मैं फ्रांट और बैक दोनों करने वाली हूं तो आप लोग को लगे की बहुत जादा हो रहा है, तो आप break करकर के देख सकते हैं, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, पहला first rule, measurement लेंगे ताकि हमको fabric cut करना है, तो normally जो हमारा length था वो तो है 16, उसमें हम 3 इंच बढ़ा देंगे, बट जो हमा आरा width था वो बढ़ जाएगा, तो कि 9.5 ले रहाते हैं, आभी हम फुल लेना है इतना, 18.5 है, ऐसा कुछ आ रहा है, ठीक है, 18.5 है, इसमें हम 3 इंच इक्स्ट्रा करके fabric को cut कर लेंगे, चलिए सबसे पहले हम लोग फैबरिक को cut कर लेते, सबसे पहले तो मैं फैबरिक को आर्या से इन कर लोगी कि बहुत ज़रूरी है और करना, क्रीज बना रहेगा तो बढ़ जाता है फिर आर्या बाद में, देन उसके बाद इसको मैं फोल्ड करोंगी, फोल्ड करने के बाद इसको जो मेजर्मेंट है रख करके हम इसको अच्छ से आयन कर लेंगे, आयन इसलि मेने दब में आलाइं के जानबु सखंगे बनाया है बहुत अच्छे सिगदाँ में फिनिसिंग क्रीज सब्सक्राइब इसको हम लोग बिल्कुल में पर रखेंगे ठीक है तो इसको में पर एसको इस तरह से करते हैं लोर में थ्वा कमी रखेंगे ऐसा धूर जादा रखने की जो अतनी है थ्वास रखेंगे और इसको उल्टा करते हैं थाकि बैठे का से इस ऐस तरह से भूल्डिंग पार्ट जो अंदर गा सी तरह है इसको उपर के तरह है कि चलिए इसको पिन लगाना स्टार्ट करते हैं ठीक है इतना पिर जो भी पहले से देख रहे होंगे क्लास दो ख्लासे तो उनको पता होगा कि पिन कैसे लगाना है क्योंकि मैंने बहुत अच्छे से डिटेल में बताया है आपको फिन में लगा लेंगे क्रीज लाइन को बिल्कुल मैच कराना है जो हमने इस पे पिंक लाइन लगा रखा है जो रिट युद्क की वह इसारा है तैकि वह फाब्रिक से दिखे वैसे लाइन तोBeate अगर हम लोग पिंख लाइन या कुछ ऐसा बना देते हैं तो वह लाइन पता चलता है यहां से कि यहां पर लगा लेते हैं कि यहां पर खिचता है तो यह हो गया ओपर तक सूर्डर ओपर तक निक लाइन तक लगा लेंगे अभी क्या करना है क्योंकि हमें यहां पर डार्ट नहीं बनाना है तो हम इसको बिल्कुल स्मूधली इस तरह से लेते आएंगे इस तरह से इसको हमें नहीं देखना है अभी हमें बस इसको स्मूध करते हैं नीचे की तरफ लाना क्योंकि हमें डार्ट यहां पर बनाना है सारा यहांक पर लाकरके और देन उसके बाद हम इसको डाइट में कंवार्ट करना तो इसको कर लेते हैं पहले यहां पर ये भी से पिम से लाइन के पास एक हो गया फिनिस अब हमें पास फैब्रिक लाना इधर तब यह क्या करेंगे बिल्कुल स्मूध हैंड से यह थोड़ा से यहां पर फैब्रिक को हम लोग कट करेंगे अक्ति यह अच्छे से बैट सके ठीक आप इस तरह से कट करने पूसलास करते हूं ताकि फैब्रिक बहूर्ट स्मोध ली बैठ जाए ड्रेस पूर्म के अब ही हम क्या कररें यह बिल्कुल स्मू स्मूद करते हुना इस तरह से कप्डे को जाद लगों सिस्क्रा dub में नहीं कर साद गहा हुआ है ब्लेकुल हमाद्सें आगसे ढेप करे सब को सब को पिल करते हुए ने करके आना है नीचे के प्रिंसेस लाइन प्रवेश्ट लाइन पर ठीक अब आपके सांथ एक चार्ट सेर करूंगी जिसमें सारा आपको बताया गया है कि कितने टाइब के डार्ट होते हैं और कहां कहां होते हैं ठीक तो कहां कहां बना सकते हैं ऐसा नहीं किसे हम यहां पर नीचे नहीं डार्ट बना सकते हैं कहीं भी बना सकते हैं डार्ट बट मोस्टली हम लोग कपड़े में देखेंगे तो आप देखोंगे तो वेश्ट लैंग पर ही बने होते हैं इसे लिए मैं आपको वहीं Lazio दिखा रहे हैं अदर्वाइस कहीं भी बना सकते हुआ है अराम से जहा अना आपध। और सब जगह से वुमा करके यहां पर लाकर खतम कर दी अगर हमें शोल्डर पर बनाना होता तो हम क्या करते कि यहां से लेज़क यहां पर फिन लगाते दिन इस तरह को उल्टे साइट से ऐसे ड्रेप करते हो जाते और बस यहां पर जो भी फैब्रिक होता एक्ष्ट्रा वो पर भी बना सकते हैं एक डाड़ बनाना आप सीख जाओगे एक दम अच्छे से तो आप कहीं भी बना दोगे कि साइड सीम में मैं यहां पर लगा रही हूं हो गया है अब इसके बाद हम यहां पर क्या करेंगे कि थोड़ा सा नीचे हो गया है कि ठीक है अब ही क्या करेंगे हम इसको ऐसे लेते आएंगे कि अच्छे के साइड में तिर्चा भी नगा सकते हैं तो यहां पर इस तरी किसी है और डार्ट के पास बिल्कुल जो लाइन है हमारा प्रिंसेज लाइन वेस्ट पर वहां पर लेजा कि इसको खतम करना है यहां पर स्टार्ट यहां पर खतम ठीक यह हमारा हो गया यह अब देख सकते हूं यह इस तरह से अभी क्या करेंगे हम इसको एक पीन लगा करके इसको छोड़ देंगे दूसरे कि तरफ ट्रेप करना है इदर पीन लगाए मैंने और इसको छोड़ दीए अभी हम दूसरे आदे साइड में ड्रेप करेंगे तक मैं आज अगया में इस साइड में ताकि आप लोग को अशै करेंगे वे थै क्वां से कटिंफेंगे जियां सब्सक्राइब करें यहां कि यहां पी करा है honor करा आज कि इस तरह से नपभर किस तरह से बन गया यह देखरो एंटिर का फिरANS के बहुत है कि इस को मैं इसको कम के हाथ से यह लटक जा रहे ही इन को निकाल को जो अपनी एंकी हम निकाल सकते हैं जो भी एक्स्ट्रा है और जो हमें इरिटेट कर रही है इनको हम निकाल के फेक सकते हैं तो यह हो गया हमारा यहां पर पीन अब वैसी करना जैसे उस साइज मैंने किया था बल्कुल पिन करते हुए स्मूधले कहीं कहीं नहीं लगता है कि बहुत गर्मी है यहां पर भी हम कट करेंगी इसको यहां पर देखो आप कैसे कट कर रहा है ऐसे ऐसे और कट करने की जोड़ा था है कि थोड़ा सब्सक्राइब हो गया है इसको भी हम यहां पर ला करके एक पीन लगा देंगे और यहां पर हमें आना है अब यहां से ट्रेप करते हैं कि द्रेपिंग जब अब एक बार आपको कमफुटेबल हो जाएगा करना आप बहुत देखोगे कि इजीली हो रहा है ड्रेप करने बहुत असाम लगने लगता उसके बार ड्रेपिंग पैटर्न मेंकिंग से जादा अच्छा लगने लगता है ड्रेपिंग मेरी बहुत जाएद चलुक्रलेशन करना पड़ता है ऑर ड्रेपिंग बहुत आप आप स्मोली बैस ड्रेप करतेजाओ ड्रेप कर देजा अँसा होता है वह ऐसा नहीं आता है जैसे कि ड्रेप कियोंकि ये एक तास से बाडी पर नहीं ड्रेप हो रहा है तो बाडी पर पहने का आदमी तो जैसे ही फिट आया उस पर इसलिए बहुत लोग प्रेफर करते हैं कि मुझे ड्रेप करके गार्मेंट चाहिए वहा है हम या नियों या फिर बहुत अच्छे अचलों इस डिजाइनर्स होतेइं इस्टाल पिर कुछ कपड़े बना रहे हुं तो मॉंसली ड्रेप करकी हिह बनाते हैं आप देखना बहुत सारे इंतरनाशुनेल ऊपस़ार्ज हां ₹ और सेLP करें उसके फार कर और हूं सैंपल बनाते हैं 6 इसए जिन उसके बाद में करते हैं उसके ट्रेश और सब कुछ तो अगर ऊपके बनाते हैं तो लिए उससे लो, मैं यह सब कुछ आपको ड्रेपिंग से सिखा रही हूं सांसे सत्थ पैटर्न से भी सिखाऊंगी जब मैं पैटर्न वेकिन स्टार्ट करूंगी तो फिर आप लोग देख सकते हों कि पैटर्न वेकिंग में और ड्रेपिंग में कितना डेफरेंस है यहां पर भी मैं एक पेल लागा करके इसको ऐसे फिक्स कर दोंगी आप देख रहे हो वो पूरा हमने ड्रेप कर लिया अब यह मैं क्या करने वाली हूं कि जो हमारा डार्ट है उसको हम यहीं पर स्टिच करेंगे मैं कोई मसीन पर नहीं ले जा रही उसको स्टिच करने तो मैं क्या कर रहा हूं एक ब्लैक थ्रेड लिया है ताकि आप लोग को दिखेगा है जो कि बहुत गर्मी है उसको शहां हरने करेंगे यहां पर अब यसको तीच करने से एक फैयादा यह होता है चाहिक होता है आपको रिजाकर मसीन पर श्टिच करना होता है करना है तरेस मंद दे latest अगर तक नीचे अगर आप बनाओगे तो आप देखना डार्ट हमेशा से कर्व होता है एक स्ट्रेट्प लाइन होगा एक कर्व होगा उसको QA उसको मैंच कर आना मसीन पर थोड़ा मुश्किल हो जाता है यहां प्रिच्टिज करेक लेता कर मसीन पर चलाएंगे बिल्कुल भी लेगा दूले आप इसको हम्स्टेच करेंगे यही पर आइसा कुछ ज्याधा YouTube नहीं आक बहुत हालके से State करना है कच्या धायगा जीसे बोलते हैं वहीं करना है ते किसले में थोगा सा मुस्कील होगा तो हम क्या करेंगे इसको यहां से इसके बाद कि इस्टिच करते लुक ध्यान रखिएगा कि फाब्रिक एक्स्ट्रा नहीं स्टिच में आया जो डाठ हमारा क्रियर्ट हो रहा है वहीं करना है उससे ज्यादा नहीं फीच रहना है इसको निकाल देते हैं देखवाँ देखवाँ यह डाठ बेसिक वाले डाठ से थोड़ा सा मोटा होता है चौड़े में क्योंकि सारा डाठ यहीं पाकर क्लेक्ट हो गया है तो से लिए कि यहां पाकर लॉक कर देंगे इसको गब देखवाँ तो यह हमाना डाठ स्टेच हो चुका है बहुत अच्छा से अब फिट इसदा से मैं इसको भी स्टेच कर दूंगी इसदा समय इसको फटा फटा स्टेच करती है यह मिक्सियोर कि डाठ इदर भागे नहीं लाइं पर ही वने हमारा प्रिंसेश लाइन है यह लिए हमारा हो गया है डार्ट रेड़ी स्टिच करके तो चलिए इसको फटाफट पहले में मार्क कर लूं करना जरूरी है तो मार्क नें करें तो पता कि का लाइन जा रहा है सब्सक्राइन करना है मार्क करना हूं कमार वेस्ट लेंग मार्क कभी अपथ authentically का छूट गया अप लोगों से तो पता चलेगा कि मार्क का इंप्टरिंस क्या होता है कि हम साइड सीम सब कुछ कि लाइन से मांक करते जाएंगे कि ने को हम इस तरह से मांक करेंगे अचा ऐसा नहीं कि हम सिर्फ इसी पर मांक करके और फिर उसके बाद रहे लेंगे हमें दोनों इक्वल चाहिए तो हम कितना भी मार्किंग कर ले अगर आप देखोगे तो बहुत साइड्रेस फर्म में दोनों इक्वल साइड नहीं होते यहां ते क्यामरे बॉड़ी में भी न पूरा मार्क करना खॐरी में देख सकते हैं और भी में इसे यही वोतनus यहां थोड़ाचli को पराचलव आपकि दिए नहीं होता है जादा नहीं फुर्क British मैंन hace a-b시죠 होता है तो उसी तरह से हमारे यह ड्रेस फॉर्म में भी जब बनता है तो यह परफेक्टली दोनों बैलेंस नहीं होते हैं तो हमें क्या करना है कि एक तरफ में मार्क करना है मतब पूरा मार्क कर लेना है बट करते वक्त हमें देखना है कि किस तरफ कहा में मार्किंग लेना है तो हम बीत से फोर्ड करेंगे या नोसके बाद उसको चुट करेंगे साइट सीम और आम होल सब कुछ तापि दोनो तरफ एकवल हो ठीक है इसलिए हम मार्क तो करेंगे बार향 इस करेंगे कि नहीं चुट करेंगे यह बहुत रेरली कोई बताता है आप जब भी देखोगे किसी को भी ड्रेप करने का तो इस तरह से कट करके पूरा ड्रेप करके बनाते हैं करने पर कभी कभी बहुत ज्यादा डिफ्रेंस हो जाता है तो वह डिखने लगता है आपके बॉड़ी पर आपका डार्ट मुव होने लगेगा बॉड़ी पर इधर उधर तो इससे प्रॉब्लम होता है क्योंकि आप अगर यहां बड़ा चोटा हो गया थोड़ा बहुत तो य बीच में जब जाएगा कहीं फैबरिक एक्स्ट्रा जो हुआ है वो बीच में कहीं न कहीं आज़ेश्ट करने लगेगा खुद को तापका डार्ट इधर इधर शिफ्ट होने लगेगा तो वह भी प्रॉब्लम आता है बहुत कम लोग यह चीजे बताते हैं बहुत कम लोग नोटिस करते हैं इस चीज को आप लोग धियान रखना इस बात को यह बहुत इंपॉर्टेंट चीज है बहुत छोटा सा है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है यहीं प्रॉब्लम क्रियेट करना लगता है बहुत जादा फिर हमें लगता है कि हमने सब कुछ तो बहुत कर दोना यहें के तक टैसलिए कि मैं थोड़으로 करको थे फोर्ड करना एक तरह करें से बालेंसट थीकैंट तो यह हमारा पूरा हमने माक लिया मुआ कर लिया किLooking क्या कट्र ही। मैं था इस्वाएथ कट करकर निकाल देती ह। निकाल देती हूं this मैं बैग इसी पर ड्रेब करने वाली हूँ तो जो भी एक्स्रा फैब्रिक होगा वो थोड़ा साथ प्रॉब्लम क्रियेट करेगा तो इसलिए मैं थोड़ निकाल देती हूँ इसको तो यह मैं इतना सीम अलाउंस छोड़ करके इसको निकाल देती हूँ मैं यहां पर कोई ऐसा सीम अलाउंस एक्स्टा यह सब मार्किंग करके नहीं रख रही हूँ कि वन इच यह फिर तेरी इंच और हाफ इंच ऐसा कुछ नहीं कर रही हूँ बस कट कर नहीं क्योंकि मैं इसमें सीम अलाउंस तो रखने वारे हूँ नहीं बस मैं कट करें हूँ ताकि बैक का ड्रेफ हम लोग अच्छे से देख पाएं कर पाएं बैक में प्रॉब्लम ना करें हमारा फ्रेंट हो गया है आप देख सकते हूँ मैं क्या करूंगे फ्रेंट से सारे पींस निकाल लेती हूँ हम इसको बैक में लगा सकते हैं फ्रंट में भी जरूरत नहीं है इसकी ठीक है हम यहां पर मार करेते हैं बीपी के लिए बीपी मतलब बस्ट पॉइंट है चलिए आते हैं पैक की तरफ तो बैक में हमें कितना फैब्रिक चाहिए आपने पहले ड्रेपिंग में देखा होगा तो आपको पता होगा कि लेंध कितना है हमारा तो 16 इंच और 16 में तीन इंच हम आड करेंगे ठीक है साइट सीम जाना है तो इसमें भी हम तीन इंच आड करेंगे तो चलिए फैब्रिक को रेडी कर लेते हैं बैक के लिए भी सेमी प्रोसेस है आयन करना है फैब्रिक को एंदेन उसके बाद फॉल्ड करके जो मेजर्मेंट है हमारा उसको रखते हुए उसको क्रीज करन करना है मिट से एंदेन कट करके ले लेना है फैब्रिक को तो यह हमारा फैब्रिक हो चुका है रेडी क्रीज लाइन है उसको बहुत अच्छे से आयन करना है ताकि वह अच्छे से परफेक्टली दीखे तो हमने फैब्रिक को रेडी कर लिया है और बिल्कुल वैसे हैं जैस इंटर फ्रेंट पे रख सके हैं विल्कुल वैसे ही करना है जैसे हमारा फ्रेंट में था बैक में भी हमें सुल्डर निक से ड्रेप करते गया आना है पिंक लाइन को रेफ्रेंस लगते हुए प्रेंस को लगा लेती है तो यह हमारे पेंस लग चुके हैं अभी क्या करना है कि इसमें भी हमें नीचे में डाट बनाना है तो वैसे ही हम आएंगे बिल्कुल कि स्मूध करते हुए फैब्रिक को हम थोड़ा सब कर देते हैं ताकि अच्छे से स्मूध हो सके शुर्र सपिले करते हुए यह अच्छे स्मूध है आर्म होल पर पिन अच्छे से स्मूथ करते हुए ऐसे कट करने के जोड़ा सा ही प्रीज बन रहा है इसको थोड़ा सा कट करके रिलीज कर देंगे जो भी बन रहा है थोड़ा से ही ठीक हाँ इसको वापस से साइट सीमपर्स को माक करते जाएंगे और पिन लगाते जाएंगे बैक में देखूंगे आप तो ऐसा कुछ जादर डार्क पलता नहीं है बैक में हम इसलिए मोस्ट ली निकाल भी देते हैं साथ यहां पर लगा एक पिन और यहां पर लगा एक पिन डार्ट के एंड पर डार्ट के स्टार्ट पर पिन जाओ नहीं रार्ट के पिन लगाएंगे ठीक है यहां पर अमिक पिन लगाएंगे यह हमारा एक तरफ का ट्रेप करेंगे आप लोग कहा कहां से हो जोड़ा बताव आप लोग किती गर्मी है आप लोग यहां पर यह भी बताव यहां तो बहुत गर्मी प्रेया आप लोग दो तीन बार कर लोगे ड्रेप आप लोग को बहुत असान लग लगा इसमें लगे आपको कुछ करना ही नहीं हाँ कुछ कुछ ड्रेपिंग बहुत जादर डिफिकल्ट होती है बिल्ट नहीं होता है आपको अच्छे है आपको अच्हे हो गया तो प्रॉब्लम नहीं होँ है आपको कूलियaire नहीं हूगा तब झाकर प्रॉब्लम होसकता है रहे बहुत आपको बहुत छोटी छोटी चीजों से minor difference से problem create होने लगता है है जिसलिए छोटी छोटी चीजों को हमेशा ध्यान में रखना है इग्नोर नहीं करना है इग्नोर जहां कि यह बहुत बड़ा problem create कर देगा हो यहां पहर में किलाएंगे हैं तो करके पीन लगाएंगे पोजी डारेक्शन में रखेंगे डाटा में क्रिएट करना ही है और डिजाइनिक ऐसा चीज है कि कितना भी कोई बता ले आपको कुछ ना कुछ थोड़ा बहुत आपको दिमाग अपना लगाना पड़ता है वहां पर टीचर जो है बताता तो है लेकिन बहुत कुछ चीजे उनके छूड़ भी जाती है उस मोमेंट पर मतलब आप नहीं क्याप्चर कर सकते हो जैसे अभी मैं बता रही हूं आप करोगे में भी हो सकता है कुछ और भी प्रॉब्लम्स आए उस प्रॉब्लम क को सॉथ आउट कैसे करना है क्या करना है वेन थोडा सा अपनी दिमाग से हम लोनों को करना होता है थीक है तो थोड़ा बहुत माघ लगा ना जुरूरी हैं को, और क्वैस्टन की जीए कि हां यह यह क्यों होता ऐसे कैसे होता है ऐसे किया तो ऐसा हुआ तो दूसरे तरीके से करेंगे तो कैसा होगा थोड़ा से एक्सपेरिमेंट आपका माइंड चलने लगेगा इन सबको ध्यान में रखते हुए सब चीजे सीखने ही आप लोगों को डार्ट को हम इसको भी स्टेच कर देंगे अभी आप देखोगे यहां पर तो डार्ट अगर देखोगे तो भॉट उपर तक ऐसा जा रहा है बट यहां तक जाता नहीं है तो जाता नहीं है तो क्या होगा अभी हम लोग इसको थोड़ा सा इसको खींच के इसको ड्रेव कर सकते हैं तो यह अपमें आप स्मूध हो गया तो यह चीजे हमें ध्यान रखने होगी थोड़ी बहुत चीजे जो लगे कि हां कुछ गरबर हो रहा है लेंथ बड़ा हो रह कर तो हम उसको थोड़ टाइट करके इसको स्मूध कर सकते हैं और डाव्ट को थोड़ा सा नीचे की तरह कम रिका रख सकते हैं तो यह सब चीजे टेकनिक आपको थोड़ा बहुत लगाना पड़ेगा इसी तरह से मैं इस साइड का भी स्टिच कर देती हूं धागा हो गया है खतम कर दो कि यहां पर हम आप यहां का डार्ट लंबा जाहाता था पडल यहां काड़ नहीं जा है लमबा क्योंकि मैंने यहां पर कीच के कि एश कुछ कर सी मलां पर था घुर से स्कोरा हैं में हदो डेक जूर दिया था इसलिए को प्रोवाड हो आ SCOTT कि यह तो त्ई दिए अफ्ट को डियान मेरे रखना है कितना चोटा सा चीज था भर्ट कड़ suspect कर दिया ना कर देका ह Jup प्रोब्लम नहीं आए इख कर दो और अगर आयब थी तो मैं प्रॉब्लम सॉल्व करना सिखा दोंगे आडूंगी आप लोग आप किसी तरहक्off आप लोग स्वाइव कर सकते हो खुद से को यह हमारा थक अब हम चाहते करेंगे मांक करेंगे यह चाहते इसको मांक कर लेते कि डार्ट का भी भी हम मार्क करेंगे इंट्वेंड साइड सीम पर हम मार्क करेंगे और आर्मोर को बैक फ्रांट का देखते वे आर्मोर को मैज करा दिलेंगे यहां पर्ड हमारा कि उताम दिलेंगे वे आर्मोर करेंगे नहां आर्मोर का देली आर्मोर का देछ प्ततिव कि ए हम मार्क sì कि वेलेंगे आर क्वेखते烈 मार्क मारक तो यह हम्मारा हो गया है सारा कंप्लीट डार्ट को मार्ग करेंगे भार जार्ट करेंगे मजब लिदागा लाओारा ग्रवाद को अपसerinदàiत लाओार पुट्णभा do लाओा हैं अजय कोरिए हैं, अरिए झाओ समय का बता हैं. तो यह हो गया हमारा पुरा ड्रेपिंग कंप्लीट फ्रांट और बैक का वर्ण डार्ट का तो आप चलिए इसको निकालते हैं और फिर उसके बद मैं इसका डार्ट स्टिच करके पूरा फिर वापस लगा करके वैसे दिखाती हूं अगर आप देखते होगे तो ड्रेपिंग मुष्ली आपने देखा होगा तो जब लाइनिंग ड्रेप करते हैं तो हमारा जो ड्रेपिंग है अभी मैं जब इसको स्टिच कर दूंगी तो डार्ट को अंदर की तरह कर दूंगी और बैक का जो होगा वह फ्रेंट हो जाएगा बट अगर हम लोग इसके उपर कोई में फ इसी खाना होता है। लायनिंग हमारा है विलकुल फिनिशिंग होती है। इसलिए ये वाला हम इसी के ओपर ऐसे ही ड kindness करते हैं कोई और फैब्रीक होता है। डार्ट को स्टिच करके। अब ही इसको स्टिच करके फिर आपको ड्रेप करके दिखाती। वापस थाती है। झाल झाल यह हमारा बैक निकल गया तो फ्रंट और बैक चलिए इसको स्टिच करके डाट को देखेंगे और फिर उसके बादिस पर वापस से ड्रेप करके दिखाऊंगे आपको तो सबसे पहले मैं फ्रंट के डाट को स्टिच कर रही हूं इस्टिच करते वक्त मेरा जो नीडल है वो ध बाता चल गया अभी हम दोनों डाट को स्टिच कर लिए और यहां पर एक चोटा सा बच्चा है हमारे गर में जो पहुत जाता है जब भी मैं स्टिच करती हूं उसको बहुत पसंद है स्टिचिंग देखना और वहीं पर जा करके सब कुछ चलाएगा अभी आपको थोगा द और उसका प्लेन मेरे मसीन पर ही चलता है यहां पर मैंने स्टिच कर दिया है अभी मैं यहां पर क्या करूंगी मीड से फोल्ड करूंगी मीड से बिल्कुल फोल्ड करना है वैसे ही जैसे मैंने फैब्रिक को कट करता वक्त फोल्ड करके यह था उस मीड को हमें वापस से मिट निकालने के पाद मैं सब जगह पर ठीक से करके देखँँगी की कौन सा जगह पर मतलब इस साइड की बैक साइड में क्योंकि दोनों इकवल नहीं है आप देखो तो तो इसी लिए हम यह देखेंगे कि कि fotograf साइड में जादा वाला है क्योंकि कम वाला हम कट कर दियें तो दूसरी साइट में श्रा हो सकता हैं किहों कँम ज्यादा है us लिए हमें हमें ज्यादे साइट को चिक करना है अभी यह देखो गए वाला क्या है उसमें हमारा सब एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा बढ़ा हुआ है अभी देखके आपको पत्समाज में आ रहा होगा कि हम ड्रेपिंग तो ठीक किये थे अगर इसी ही साफ से कट करते और फिर इसको पलट कर लगाना होता तो दुस्रे साइड जाता तो यह छोटा हो जाता अगर जैसे ड्रेप कि एक्सट्रा यह जाएका तो तुरंट गढ़ मढ़ हो जाएगा ऊपस चीज को अवर्ट करने के लिए हमें क्या करना है जो बड़ा हाँ साइज उसको कट करना है योगि बढ़ा रहेगा तो उसे हम छोटा कर सकते हैं चार्ट करके बट छोटा हो जाएगा तो फिर बड़ा क है आप लोग को समझ में आ गया होगा कि कैसे चिक करना है दोनों तरफ का लाइन मैच कराना है मिलाना है देखो आपके इस तरह से कि इस तरह से मिलाने के बाद जो भी बड़ा वाला आएगा साइट उसी तरफ से कट करना है आपको सीम अलाउंस को रखते हुए क्योंकि अगर बीट से दोनों एकल रहा तो हमें अगर कम थादा करना है तो हम साइट सीम से एक्स्ट्रा स्टिच करके उसको कम ज़्यादा कर सकते है बट अगर मीड में कुछ प्रॉब्लम हो गया तो डार्ट इधर उधर खसकने लगता है और वहीं प्रॉब्लम करने लगता है तो यह देखो यह हो चुका है ड्रेप बिल्कुल पर्फेक्ट आप देखो कितना फिनिश्ट है एक दम अगर इसमें ड्रेप करने के बाद भी कुछ प्रॉब्लम होता तो हम उसको सॉल्फ कर सकते थे काट चट के लेकिन यहां पर प्रॉब्लम नहीं दिख रहा है उतना सही था है सही है क्योंकि हमने अच्छे से उसको ड्रेप कर दिया है आप देखो तब बीपी बिल्कुल समस्में होगा जो भी आपके प्रॉब्लम सो जो भी आपके डाउट सो उसको कॉमेंट में ज़रूर पूछिए और सांथी सांथ यह भी बताइए कि मैं किस तरह से पढ़ारी हूं आप लोगो समझ आ रहा है कि नहीं आ रहा है और एक और चीज कि जो भी चीजे हैं आप ड् तो उतना ही में हम नहीं रहते थे मेरा ऐसा था कि सलेबस को कंप्लीट करने के बाद मैं थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा चीजें भी करती थी और जैसे ड्रेपिंग मुझे अच्छा लगता था पैटर्न में अच्छा लगता था तो पैटर्न में मैं दूसरे का भी पैटर्न तो एस तरह से क्या होता है यह आप दिमाग जहां लगाओगे तो आटोमेटिकली आपका बढ़ेगा दिमाग ठीक है तो जितना ज्यादा यूज करोगे उतना ही ज्यादा ग्रोथ होगी तो यूज करो थ्वासा दिमाग को बढ़ाओ अगर आपको बहुत अच्छा सीखना है तो कुछ करना है तो आपको इसमें तो थोड़ा बहुत आपको डेवलब करना होगा क्योंकि कोई टीचर हो कोई कुछ भी हो आपको एक लेवल तक ही बता सकता है आपको खुझ से उसको कितना डेवलब कर सकते हो यह आप पे डिपेंड करता है आप कितना प्राक्टिस कर यह नहीं कि हां बस इतना होमवर्क मिला है इतना आपका प्रोजेक्ट है इतना आपको फिनिस करना है आज का डेडलाइन है बस उतना हो गया देन हो गया खतम आप कुछ नहीं करना है नहीं उसके अलावा आपको करना है तभी आपका माइंड जो है वो एक्स्ट्रीम लेबल पर ग्रोथ करेगा आपकी सोचने की शमता बढ़ेगी तो कभी भी सिर्फ इतना सा कोई दे दिया तो उतना सा में नहीं रहना है आपको उससे थ्वास अलग हटके भी देखना है जैसे मैंने उस ड्रेप करते वक्त भी बताया है कि जाता नहीं कुछ एक्सप्रोर करना है तो यह देखो अगर मैंने हिसको इस तरह से ड्रेप किया तो इस तरह से आया अगर मैं इसको अलग तरीके से करूं तो किस तरह सकते तो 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 थोड़ा बहुत कीजिए आप लोग और अगर आपको अच्छे से सीखना है तो और आप लोग देखो जो भी डाउट सो जो भी कुछ भी प्रॉब्लम हो आप लोग कॉमेंट में लिखो, मैं जितना भी प्रॉब्लम से आप लोग बताओगे, उतना स्वाल्व करते जाओगी, उतना ही आपको समझ में आता जाएगा, तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्ष च्रास में, तब तक के लिए, keep learning, keep smiling, take care, bye guys.